अलो श्टुडेंस बॉर्निंग इंदी में लाश्टिन हमने अउग की मात्रा के शब्द करेंगे आज हम उसके वाक्या रेट करेंगी यानि लान करेंगी ओके तो सबसे पेंदें प्रेयर करेंगे So join your hands and close your eyes Now open your eyes, put your hands down Last man, how can we teach you? अउग की मात्रा के शब्द सिखेते For example, नौ क, नौ क यनि कोट को वा आउर त आज हम आउ की मात्रा के बाक्य करेंगे को, यहाँ क किट सार कौन सी मात्रा है? आउ की मात्रा है को शब्धो चोटी की मात्रा को शिख फिर पमकेस बि़ आउ की मात्रा है तो पवधा लगाओ, कवशी पवधा लगाओ, तो ऐसे ही हम sentences अपनी वरक्षित में करेंगे So students, check out your Hindi वरक्षित, page number 2222 दास्ट में हमने अव की मात्रा के शब्द सिखे थे नवका, कववा, अवरत, खिलो उने आज हम क्या सिखेंगे? अव की मात्रा के वाक्यों सिखेंगे अव की मात्रा के वाक्यों सिखेंगे तो अव की मात्रा कैसी होती है? देखो, यहाँ है, अव को ढख दिया, तो क्या बचा? एक स्चेंडिंग और दो मात्रा अव की मात्रा कैसी होती है? अको ढख देंगे तो एक स्टेंडिंगोर दो मात्रा बशती है तो यह है अव की मात्रा तो यहाँ पे हम उसके वाकिय लिखेंगे तको अव की मात्रा तव लगो छोटी की मात्रा ली या यको आ की मात्रा या तो लिया सको छोटियू की मात्रा सुखा ओ तोलिया सुखाओ फिर कवशिक पवधा लगा कवशिक पवधा लगा फिर नको आउ की मात्रा नव कर नवकर जोन यहाँ जोग के साथ आउ की मात्रा है जोन पूर गया है नवकर जोन पूर गया है फिर शको आउ की मात्रा शौकत शौकत कखो आउ की मात्रा का खिलोना तूट गया फिलास में चको आउ की मात्रा चौ। लोको आउ की मात्रा लोत आया चौकिदार लोट आया तोलिया सुखाओ कौशी का पौधा लगा नौकर जोन पूर गया है शौकत का खिलोना तूट गया फिर क्या है लास्ट में? चौकिदार लोट आया चौकिदार लोट आया तो यह ओकी मातरा के वाकिया आपको पेज नंबर 22 में कम्पलीट करने है ओके स्टूडेंस थैंक यू